गोलियों से घायल पुश्पा हुआ तिरुपती जेल से फरा इसी कोशिश में पुलिस ने पुश्पा पर बरसाई गोलियां पता चला है कि पुश्पा गंबे रूप से जखमी हुआ है शेशाचलम की जंगलों में पुश्पा को ढूणने के लिए पुलीस ने एक स्पेशल यूनेट डिपलॉई की है भावरा पेट की पहाड़ीयों पर पुलीस ने पुश्पा की कुछ कपड़े बरामत किये खून से लत्पत शोर्ट पर मिले आठ गोलियों के निशार पुलीस के हाथों पुश्पा की हत्या की अफवाओं की वज़े से आप देख सकते हैं चित्तुरों तिरुपती के कई लागों में दंगे शुरू है और आप अबी स्क्रीन्स पर देख सकते हैं किस तरह पुश्पा की समझकर हजारों की दाजां के इस तरह रहें आठ गोलिया लगी हैं एक इसान का बच्पना नामचिन है पुलीस की पुश्पा को मारने की एक साज दिस्ती है सब पस एंदेख रहे हैं कि पुश्पा पैसे किस तरह का माता था बन तुमाला महित्येका, पुष्पन उन पैसों का क्या किया? मेरे बेटी का हार्ड ओप्रिशन हुआ, उसका पैसा पुष्पा नहीं दिया बगहताई, अब ये ठीक है बेटी के शादी पुष्पा नहीं कर वाए पुष्पा नहीं हमारे ये घर बन दाए अरे वो आमगरीबो को खाना खिलाता था पुष्पा, इल्मागो, पुष्पा एक महीने के बाद भी दंगे जा रही है कई इलाकों में अभी भी सेक्शन 144 लागू है कुछ लोगों का मानना है कि पुष्पा अब जिन्दा नहीं है अफवा ये भी है कि वो जैपैन, मलेशिया या चाइना में कहीं हो सकता है पुष्पा की बॉडी छुपा कर क्या पुलिस हमें गुम्रा कर रही है आखिर पुष्पा है कहां जंगलों में लगाए गए वाइल लाइफ सर्वलेंस कैमरा का वीडियो हमारे चानल ने अभी प्राप किया है ये कैमरा जो शेरों को मॉनिटर करते हैं उनकी फुटेज अब आप हमारे सिटी केबल स्क्रीन पर देख सकते हीं कान है रे ठीक से दिखाई नहीं दे रहा अगर जंगल में कोई जानवर दो कदम पीछे ले तो समझो शेर आया है लेकिन जब शेरी दो कदम पीछे ले तो समझो पुष्पा आया है पुष्पाक कोच्छ रही हुआ पुष्पास एंदा नहाँ अबूल पुष्पाका मिन में कोच्छे तो समझ अबूल पुष्पास पुष्पास एंदाग